दोस्तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले नवदीप सिंग के लिए एक लाइक जरूर करें गाइस कल पैरालंपिक्स 2024 के मैंस जैवलिन थ्रो F41 की कैटिकरी में इंडिया के नवदीप सिंग ने हिस्ट्री क्रियेट कर दी है और जीत लिया है गोल्ड मैडल अगर नवदीप सिंग के जैवलिन फाइनल के मैं आज की पूरी हाइलाइट्स की बात करें तो नवदीप का फर्स्ट एटेंप फाउल हो गया नवदीप सिंग ने अपने दूसरे एटेंप में 46.39 मीटर का थ्रो किया नवदीब सिंग ने अपने तीसरे अटेंब में 47.32 मीटर का थ्रो किया जोकि एक न्यू पैरालंपिक्स रिकॉर्ड है मैंस जैबलिन थ्रो F41 कैटेगरी में नवदीब सिंग का चौथा अटेंब फिर से फाउल हो गया वही नवदीब सिंग ने अपने पाँचवे अटेंब में 46.05 मीटर का थ्रो किया और दोस्तो नवदीब सिंग का लास्ट और छेवा अटेंब फिर से फाउल हो गया जहां नवदीब सिंग का हाइश थ्रो था 47.32 म दोस्तों आपको बता दे इस final match को पहले इरान के बैट सहाई ने जीता था जोहां बैट सहाई का highest throw था 47.64 मीटर का पर बाद में इरान के बैट सहाई को disqualify कर दिया गया विकॉस बैट ने जीतने के बाद हमास के flag के साथ celebration किया था जिसके करण बैट सहाई को disqualify कर दिया गया और इंडिया के नवदीप सिंग ने जीत लिया है gold medal नवदीप सिंग के gold medal के अलावा चाइना के sun ने जीता silver medal और इराक के wilder ने जीता है bronze medal तो दोस्तों नवदीप सिंग के इस performance को आप 10 में से कितने नंबर दोगे comments में जरूर बताएं वीडियो को like, share और channel को subscribe कर दे, thank you for watching this video